दोस्तों, यह हरा भरा पाउडर आपको दाद खाज खुजली से हमेशा के लिए जड़ से छुटकारा देगा। नमस्कार दोस्तों, Gharelu Ayurved में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, जब हम कोई काम कर रहे होते हैं, हमें बहुत ज़्यादा पसीना आने लगता है और उस पर धूल मिट्टी बैठ जाती है तो हमें उस पर खुजली महसूस होती है। वो खुजली इसलिए होती है क्योंकि उस पर कीटाणु जमने शुरू हो जाते हैं और जब हम उसे खुजा लेते हैं तो वो हमारा शरीर का हिस्सा जो है लाल पड़ने लग जाता है, जिसकी वजह से उस पर छोटे छोटे दाने निकलते हैं और वो आगे चल करके दांत की समस्या बन जाती है। दोस्तों, आज हम आपके लिए एकदम ऐसा नुस्खा लेकर के आए हैं जिन लोगों को 2 साल पुरानी, 3 साल पुरानी दांत की समस्या, उन्होंने अपना बहुत इलाज कराया, बहुत सारी चीज़ें उन्होंने इस्तेमाल करी, लेकिन तब भी उनको दांत से राहत नहीं मिली। तो आज हम आपके लिए एकदम ऐसा रामबाण नुस्खा लेकर के आए हैं जिसको कि आप अपने घर पर ही बनाकर अपने घर में इस्तेमाल करके अपने दांत खाज खुजली से हमेशा के लिए जड़ से छुटकारा पा सकोगे। दोस्तों, अक्सर क्या होता है कि जब आप लोग अपने गीले कपड़े पहनते हो या आप बारिश में गीले हो जाते हो तो आपका जो वो गीला कपड़ा होता है वो आपके शरीर के अंदर कीटाणु छोड़ता है। साथ ही साथ अगर आप किसी के उतरे हुए कपड़े पहनते हो तब भी आपको दांत खाज खुजली की समस्या हो सकती है। तो इसलिए आप इन सब समस्याओं से बचें। तो दोस्तों, अब आती है बारी नुस्खे की। तो इसलिए आप इस नुस्खे को पूरा अंत तक देखिएगा ताकि आपको समझ में आए कि आपको इस नुस्खे को किस तरह से इस्तेमाल करना है। सबसे पहले हमें करना क्या होगा कि दोस्तों, हमें लेनी होगी चुटकी भर हल्दी, यानी कि टर्मरिक पाउडर। दोस्तों, हल्दी जो होती है आपके पसीने के आने के बाद जो उस पर कीटाणु जमते हैं, जो आपको खुजली करने पे मजबूर करते हैं, ये आपके उन सब कीटाणुओं को मारता है और जब आपके दांत चले जाते हैं तो आपके शरीर पे कोई निशान ना रहे, तो इसलिए जो है इसके अंदर हल्दी का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा किया जाता है। अब उसके बाद आपको करना क्या होगा दोस्तों कि जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये हरा भरा पाउडर है। दोस्तों, ये हरा पाउडर जो है ये Neem का पिसा हुआ पाउडर है, क्योंकि जो Neem के सूखे पत्ते होते हैं उनको पीस करके ये पाउडर तैयार किया जाता है। ये आप अपने पास की किसी भी जर्नल स्टोर, किराना स्टोर से आराम से ले सकते हैं। उन्हें बोल दीजिएगा कि भैया हमें Neem का पिसा हुआ पाउडर दे दीजिए। तो आपको जो है ये नुस्खा एक बार के लिए बनाना है, तो इसलिए आप जो है इसको 1 से 1.5 चम्मच Neem के पत्ते के पाउडर का इस्तेमाल में लोगे। अब इसके बाद आपको करना क्या होगा कि आपको चाहिए होगा एक आयुर्वेदिक तेल, और सबसे अच्छा जो आयुर्वेदिक तेल माना जाता है दोस्तों वो है Navratan का ठंडा तेल, यानी कि आयुर्वेदिक तेल। ये दोस्तों 9 जड़ी बूटियों के साथ बनाया जाता है, जिसके अंदर की शंख पुष्पी का तेल होता है, आंवला का तेल होता है और भी अन्य प्रकार की जड़ी बूटियों द्वारा यह तैयार किया जाता है। तो यह आपके लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक साबित होगा। दोस्तों, Navratan का जो तेल है आप लाल वाला ही लीजिएगा, जैसे कि मैंने लिया है, आप हरे कलर का या पीले कलर का ना लें। इस प्रकार से जो है आपको इस एक पूरे पाउच को अच्छे तरह से इस्तेमाल में लेना है। अब आप जब इसको ले लोगे तो इसके बाद आपको करना क्या होगा कि अपनी त्वचा को विटामिन ई देने के लिए आपको लेना होगा नारियल का तेल, यानी कि कोकोनट ऑयल। दोस्तों, कोकोनट ऑयल जो होता है ये 100% प्योर होता है, जो कि आपके शरीर को विटामिन ई प्रदान करता है, साथ ही साथ आपको खुजली से राहत देता है और आपके दांत को जड़ से भगाने में मदद करता है। जो आपके दांत 2 साल पुराने, 3 साल पुराने होते हैं, आपको ये उनसे बहुत ज़्यादा राहत देता है और उनको जड़ से गायब करने में आपकी सहायता करता है।
तो आपको 2 चम्मच जो है इस तरह से आपको जो है कोकोनट ऑयल का यूज़ करना है। अब आपको करना क्या होगा कि आपको जो है इन सब सामग्री को अच्छे से आपस में मिक्स करना है। तो इस तरह से जो है आपको इसको आपस में मिक्स करना है जिससे कि ये एक लेप की तरह बन करके तैयार हो जाए और आप इसको इस्तेमाल कर सको। अब आपको करना क्या होगा दोस्तों, दोस्तों जिन लोगों को जांघों के पास के एरिए में खुजली होती है, दाद है उनके वहाँ पर, या उनके अंडर आर्म्स में दाद है, या उनकी कोहनी के पास दाद है, हर वो हिस्सा जहाँ आपके दाद है आप इसको आसानी से इस्तेमाल कर सकते हो, क्योंकि ये एकदम नेचुरल है और इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होता है। तो आप इसको बेचिंतित यूज़ कर सकते हैं, यानी कि इस्तेमाल कर सकते हैं। अब आपको करना क्या होगा कि रात को सोने से पहले आपको एक बार जो है सादे पानी से अपने आप को नहा लेना है। बिना साबुन के भी आप नहा सकते हैं, पर लेकिन आपको अपने शरीर पर पानी डालना बहुत ज़रूरी है रात को सोने से पहले। और उसके बाद जो है आपको इस लेप को इस तरह से लेना है और जिस भी हिस्से में आपके दाद है आपको उस जगह पे इसको इस तरह से इस्तेमाल करना है। आपको चिंता करने की कोई भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस नुस्खे से आपको जलन नहीं होने वाली, क्योंकि इसके अंदर हमने कोकोनट ऑयल मिलाया है जो कि आपको जलन बिल्कुल भी नहीं होने देगा। इस तरह से जो है आपको इसको रात भर ला के रखना है और अगली सुबह उठ करके आपको इसको धो देना है। तो दोस्तों ये था मैं तरफ से आपके लिए आज का नुस्खा जो आपके दांत खाज खुजली से आपको हमेशा हमेशा के लिए राहत देगा। अगर आपको भी आज का नुस्खा पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, व्हाट्सएप फेसबुक पे अपनी फैमिली फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करें ताकि उनकी फ्री में मदद हो सके। और अगर आप अभी तक हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दी गई घंटी को दबाएं ताकि आने वाले सारे नुस्खे आप तक सबसे पहले पहुंचे और आप लोग सबसे पहले देख पाएं। धन्यवाद।